करते हैं मारुति सुजुकी स्विफ्ट के नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च करने के बारे में। दोस्तों 2024 में इसका नेक्स्ट जनरेशन लॉन्च होने वाला है इंडिया में, जो कि जापान में अनवील कर दिया गया है। अगर मारुति सुजुकी स्विफ्ट की हिस्ट्री की बात करें तो 2005 में इसकी फर्स्ट जनरेशन लॉन्च हुई थी इंडिया में, तब लोगों ने कुछ ज़्यादा पसंद नहीं की थी। एक्चुअली इसका डिज़ाइन थोड़ा अजीब सा था, लोगों को पसंद थी थोड़ी बॉक्सी डिज़ाइन जैसी ऑल्टो वगैरह चल रही है वैसे। जब स्विफ्ट लॉन्च हुई तो लोगों ने पहले तो पसंद नहीं किया, लेकिन इनिशिएटर बायर्स ने इसे बाय किया और लोगों की सेटिस्फेक्शन एक अलग ही लेवल पे थी। इसमें 1.3 लीटर पेट्रोल इंजन लॉन्च किया गया था जो कि एस्टीम में था। उसके बाद मारुति सुजुकी स्विफ्ट की सेल आसमान छूने लगी। अब इसकी नेक्स्ट जनरेशन फिर से लॉन्च होने वाली है, तो चलिए बात करते हैं कि इसमें हमें क्या क्या मिलने वाला है। जापान में ये अनवील कर दी गई है। मैं आपको थ्री डी व्यू दिखाऊंगा कि इसमें हमें क्या क्या मिलने वाला है। फ्रंट प्रोफाइल देखें तो फ्रंट प्रोफाइल की जो ग्रिल है वो अभी जो स्विफ्ट चल रही है उससे थोड़ी सी चेंज कर दी गई है। बम्पर का डिज़ाइन भी चेंज कर दिया गया है। प्रोजेक्टर हेडलैम्प आपको मिलते हैं, एल शेप डीआरएल्स देखने को मिलते हैं और इसका जो डिज़ाइन फॉर्म है वो चेंज नहीं किया गया और हार्टेक प्लेटफॉर्म के ऊपर ही बनाई गई है। आगे थोड़ी सी ब्लैक कलर की स्किड प्लेट मिलती है जो कि और स्पोर्टी लगती है। साइड प्रोफाइल देखें तो साइड प्रोफाइल में आपको बढ़िया से अलॉय व्हील्स देखने को मिलते हैं। हाइब्रिड की बैजिंग मिल जाती है क्योंकि वहाँ हाइब्रिड लॉन्च की गई है। इंडिया का भी पता नहीं है कि हाइब्रिड लॉन्च की जाएगी या नहीं, क्योंकि यहाँ पे वैसे ही माइलेज काफ़ी मिलती है स्विफ्ट की। अगर डोर हैंडल के ऊपर देखें तो एक स्लीक सी लाइन आपको देखने को मिलती है, जैसे कि हमें ज़्यादातर फॉक्सवैगन की गाड़ियों में देखने को मिलती है। और रियर का जो डोर हैंडल है उसे भी इन्होंने हॉरिजॉन्टल लगा दिया है। रियर प्रोफाइल देखें तो रियर प्रोफाइल में भी बहुत से चेंजेस देखने को मिलते हैं। सुजुकी की बैजिंग है, जो रियर टेल लैम्प्स हैं वो बड़ी कर दी गई हैं, एलईडी टेल लैम्प्स हैं। ऐसी टेल लैम्प्स पहले आफ्टर मार्केट लगवाई जाती थी, अब सुजुकी अपने एंड से ही दे रहा है। वाइपर मिल रहा है, वॉशर मिल रहा है और जो रियर का बम्पर है वो भी हाफ ब्लैक कलर किया गया है, जिससे कि काफ़ी अच्छा लग रहा है। तो ओवरऑल गाड़ी काफ़ी अच्छी है। इसके स्टैंड्स को उन्होंने चेंज नहीं किया, बाकी थोड़े से कॉस्मेटिक चेंजेस कर दिए हैं। इंटीरियर में आपको बहुत सारे चेंजेस देखने को मिलेंगे। इंटीरियर देखिए, इंटीरियर पहले जो आता था पूरी ब्लैक टोन में मिलता था, फर्स्ट जनरेशन से लेकर अभी तक ब्लैक टोन में ही देखने को मिलता है, जो कि ज़्यादा पसंद नहीं आ रहा। अब डुअल टोन में देखने को मिलेगा, ब्लैक और लाइट ग्रे या फिर आइवरी कलर का। एम I D same वैसे ही देखने को मिलती है। स्टीयरिंग जैसे कि सुजुकी के अब चल रहे हैं, स्टीयरिंग माउंट कंट्रोल वगैरह बलेनो वगैरह सभी गाड़ियों में ऐसे ही चल रहे हैं। एसी के कंट्रोल भी अब सुजुकी की गाड़ियों में ऐसे ही मिल रहे हैं। बलेनो ले लीजिए चाहे जिमनी ले लीजिए, सभी में ऐसे ही देखने को मिलेंगे। और सेवन इंच की टच स्क्रीन इंफोटेनमेंट सिस्टम देखने को मिल जाएगा। फैब्रिक सीट्स देखने को मिल रही हैं। और ड्राइवर साइड में पहले हैंड रेस्ट नहीं आती थी, अब थोड़ी सी हैंड रेस्ट भी लगा दी गई है, जिसमें कि आपको स्पेस नहीं मिलती, बस आपके हैंड को रेस्ट करने के लिए हैंड रेस्ट लगा दी गई है। बाकी जैसा हम इसका डिज़ाइन देखते आ रहे हैं सेम वैसा ही बनाया गया है, कुछ ज़्यादा चेंजेस नहीं किए गए, बस डैशबोर्ड में आपको डिज़ाइन चेंज देखने को मिलता है। अब हम बात करते हैं कि इसके इंजन के बारे में। जापान की बात करें, जापान में नया इंजन इंट्रोड्यूस किया गया है, जेड सीरीज पेट्रोल इंजन, जो कि थ्री सिलेंडर है और हाइब्रिड इंजन भी है।
जो कि ज़्यादा माइलेज देगा। इसके साथ ही एडास का फीचर भी ऑफर किया गया है। पैंतीस से चालीस की एम की माइलेज क्लेम की गई है। अब इंडिया की बात करें तो इंडिया में जो 1.2 लीटर पेट्रोल इंजन मिल रहा है वही शायद कंटिन्यू किया जाएगा, ये जेड सीरीज़ नहीं इंट्रोड्यूस किया जाएगा, जो कि फोर सिलेंडर है, बढ़िया उसकी माइलेज है, बढ़िया उसकी परफॉर्मेंस है, तो यहाँ तो वही मिलने वाला है। ट्रांसमिशन आपको सेम वही मैनुअल और ऑटोमेटिक मिल जाएंगे। कलर ऑप्शन की बात करें जापान में तो नौ कलर ऑप्शन इंट्रोड्यूस किए गए हैं और चार डुअल टोन, लेकिन इंडिया में ज़्यादा से ज़्यादा छः या सात मोनोटोन इंट्रोड्यूस किए जाते हैं और तीन डुअल टोन। तो इंडिया में ये कलर शायद ही इंट्रोड्यूस किए जाएं, एक आध नया कलर इंट्रोड्यूस किया जाएगा। प्राइस की बात कर लेते हैं लास्ट में, तो प्राइस इसका तकरीबन कहा जा रहा है कि छः साठ से शुरू होगा इंडिया में और साढ़े दस लाख रुपए तक जा सकता है। इंडिया में ज़्यादातर सीएनजी की डिमांड है तो इस सीएनजी में ज़रूर ऑफर की जाएगी। आपको नई स्विफ्ट का डिज़ाइन कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे इसकी जो फ्रंट ग्रिल है उसका डिज़ाइन थोड़ा सा अजीब सा लग रहा है अभी, बाकी जो एक्चुअल में गाड़ी आएगी तब देखने में लगता है कि कैसा लगेगा। बाकी अभी इसकी लॉन्च डेट वगैरह फिक्स नहीं हुई और टेस्टिंग वगैरह इंडिया में भी स्टार्ट हो चुकी है। तो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है वीडियो को लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए। Thank you, thank you so much.